हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आज के न्यूज़ अपडेट में। सबसे पहले डिस्क्लेमर, हम आपको कोई भी फाइनेंशियल एडवाइस नहीं दे रहे हैं। क्रिप्टो में इन्वेस्टमेंट आपको अपनी एनालिसिस और रिस्क एनालिसिस के बाद ही करना है। प्रॉफिट और लॉस आपका अपना है और मार्केट रिस्की है, तो अच्छे से समझिए, उसके बाद ही अपनी मनी इन्वेस्ट करिए। तो चलिए चलते हैं न्यूज़ अपडेट की तरफ। तो न्यूज़ अपडेट में आज यहाँ पर हम जो ज़्यादातर जो न्यूज़ कवर कर रहे हैं वो है एफटीएक्स के ऊपर। तो आप अच्छे से ध्यान से सुनिए। हम लास्ट में जहाँ पर हमारी एफटीएक्स की न्यूज़ खत्म हो जाएंगी, एक, एक तरीके से रोड मैप जो है वो न्यूज़ का यहाँ पर हम दिखाएंगे आपको कि कहाँ पर कैसे यहाँ पर ये जो एफटीएक्स का जो डाउनफॉल था वो स्टार्ट हुआ और कैसे कैसे यहाँ पर ये जो है आज की डेट तक जो है वो पहुंचा। तो चलिए चलते हैं न्यूज़ अपडेट की तरफ, या ये कहें कि स्टार्ट करते हैं एफटीएक्स की न्यूज़ से या ये बिटकॉइन की न्यूज़ से कि बिटकॉइन जो है वो 16,000 वाला जो फिगर है उस तक पहुंच चुका है, 17,000 से नीचे गिर चुका है। और यहाँ पर ये सब जो हो रहा है वो एफटीएक्स की बैंक्रप्सी फाइल करने के बाद यहाँ पर मार्केट में और ज़्यादा गिरावट जो है वो देखने को मिली है। अब अगली अगर बात करें यहाँ पर तो टोटल जो क्रिप्टो मार्केट कैप है वो 850 बिलियन तक यहाँ पर गिर चुकी है, लेकिन डाटा अभी सजेस्ट कर रहा है कि इससे भी ज़्यादा नीचे गिर सकती है। तो that means कि मार्केट से और ज़्यादा पैसा जो है वो बाहर जाएगा और मार्केट का और ज़्यादा बुरा हाल जो है वो होने वाला है। कहा जा रहा है कि बिटकॉइन जो एक एनालिस्ट हैं यहाँ पर, उन्होंने अपनी जो एनालिसिस करी है उनके अकॉर्डिंगली यहाँ पर ये बिटकॉइन जो है वो 10 से बारह हज़ार तक भी जा सकता है। अगली न्यूज़ यहाँ पर सोलाना का जो टोटल वैल्यू लॉक सोलाना के ऊपर था वो भी एक तिहाई तक यहाँ पर गिर चुका है एफटीएक्स के टर्मोइल के बाद, क्योंकि एफटीएक्स का जितना बुरा हाल हुआ है तो जाहिर सी बात है कि सोल का भी, सोल के ऊपर भी इसका असर जो है वो पड़ना ही है। तो यहाँ पर सोल जो है वो भी अब अपनी काफ़ी मार्केट जो है वो खो चुका है। करंट यहाँ पर वैल्यू की बात करी जाए तो सोलह डॉलर के ऊपर अभी सोल जो है वो चल रहा है। अगली न्यूज़ की बात करें यहाँ पर एफटीएक्स की, तो FTX, FTX US, FTX Australia, Alameda, ये सारी कंपनीज और इन सभी को मिलाकर करीब 130 और कंपनीज जो एफटीएक्स के ग्रुप के अंदर थी उन सभी ने ही अपनी बैंक्रप्सी जो है वो फाइल कर दी है। और यहाँ पर कहा जा रहा है कि उन्होंने जो चैप्टर 11 है उसके अंदर अपनी बैंक्रप्सी जो है वो फाइल करी है कि वो यहाँ पर देख रहे हैं कि एक चांस उनके पास हो कि वो सारी चीज़ें एनालाइज कर सकें और जो यूज़र्स हैं उनका यहाँ पर जो पैसा है उसको सेफगार्ड किया जा सके, उनका लॉस ना किया जा सके, उसको एनालाइज करके उसके बाद अपनी जो भी यहाँ पर टर्म्स एंड कंडीशन है वो उनको लेकर आए, तब तक उनके एसेट्स जो हैं उनको सेल आउट ना किया जाए। अगली न्यूज़ की बात करें यहाँ पर तो एफटीएक्स के जो वेंचर हेड हैं उन्होंने भी रिज़ाइन कर दिया था। जैसे ही यहाँ पर एफटीएक्स ने बैंक्रप्सी फाइल करी थी उसके जस्ट बाद यहाँ पर एफटीएक्स के जो वेंचर हेड थे उन्होंने एमी वू, उन्होंने भी अपना रेजिग्नेशन जो था वो डाल दिया था। और उसके बाद अब उन्होंने बोला है यहाँ पर अपने ट्वीट करके कि भाई अब मुझे अपनी लिंक्डइन प्रोफाइल जो है उसको अपडेट करना पड़ेगा और मुझे एक और नई जॉब जो है उसको ढूंढने के लिए निकलना पड़ेगा। अगली न्यूज़ की बात करें, वही जो हम आपसे बात कर रहे थे एनालिस्ट, तो एक एनालिस्ट जो है उनका कहना है कि ये जो एफटीएक्स क्राइसिस है ये एक डोमिनो इफेक्ट की तरह जाएगा। तो डोमिनो इफेक्ट अगर आपको पता हो तो डोमिनो में क्या होता है कि पूरे डोमिनोज जो हैं वो एक लड़ीवार तरीके से रखे होते हैं, एक गिराओ तो वो बाकी सारे गिरते ही जाते हैं। तो उनके अकॉर्डिंगली यही इफेक्ट यहाँ पर एफटीएक्स का होने वाला है।
और धीरे धीरे करके बहुत सारी और कंपनीज जो हैं वो भी गिरने वाली हैं यहाँ पर, क्योंकि बहुत सारा पैसा जो है यहाँ पर जुड़ा हुआ था एफटीएक्स के साथ। और एक तरीके से यहाँ पर एफटीएक्स और एलामेडा ही सिर्फ यहाँ पर इम्पैक्टेड नहीं होंगे, बहुत सारी कंपनीज और होंगी जो भी इम्पैक्टेड होंगी इससे, और धीरे धीरे करके सारे धीरे धीरे सामने आएंगे। और यहाँ पर ये जो एफटीएक्स का ये जो क्राइसिस है ये बहुत बड़ा क्राइसिस जो है वो बनने वाला है, जिसकी वजह से वो कह रहे हैं कि मार्केट में यहाँ पर डाउन ट्रेंड जो है वो देखने को बहुत बड़े वाला भी मिल सकता है। अब यहाँ पर हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं एफटीएक्स स्टार्ट कब हुआ। दो नवंबर को यहाँ पर ये जो स्टार्ट हुआ था एफटीएक्स, क्योंकि जब जो एसबीएफ जो कंपनी थी उन्होंने जब अपनी रिपोर्ट्स फाइल करी तो उसमें उन्होंने बताया कि उनके पास significant amount of F T F T Ts जो टोकन्स हैं वो पड़े हुए हैं, जो कि एलामेडा रिसर्च को उन्होंने मनी लेंड करी थी उसके एवज में रखे हुए थे। तो ये न्यूज़ जब बाहर आई है तो इस न्यूज़ के बाद यहाँ पर बाइनेंस जो है उन्होंने बोला है कि भाई हम यहाँ पर अपने जो एफ टी टी टोकन्स हैं उनको उन्होंने यहाँ पर उनको ट्रांसफ़र किया अपने अकाउंट के अंदर बाइनेंस के ऊपर, अननोन वॉलेट से बाइनेंस के ऊपर यहाँ पर ट्रांसफ़र किया। तो इसके बाद न्यूज़ ये सामने आई। तो फिर यहाँ पर सीजी जो थे उन्होंने यहाँ पर बोला कि भाई वो धीरे धीरे करके अपना जो बैलेंस है उसको निकालेंगे। फिर एलामेडा के जो सीईओ थे उन्होंने बोला कि भाई हम यहाँ पर आपका वो जो जो भी आप सेल आउट कर रहे हैं हम उसको बाईस डॉलर की प्राइस पे खरीद लेंगे। लेकिन यहाँ पर अगर देखा जाए तो बाइनेंस ने जो अपनी मूवमेंट ये जो करी थी एफटीटी होल्डिंग्स की कि रिसेंट रेवलेशंस के चलते वो यहाँ पर ये न्यूज़ भी हमने आपसे कवर करी थी कि वो सेल आउट कर रहे हैं। एलामेडा ने बोला भी था कि वो खरीद लेंगे बाईस के प्राइस के ऊपर, लेकिन बाद में जब एलामेडा का भी यहाँ पर और मनी लेने का यहाँ पर प्रोग्राम बना तो उसको भी और मनी जो थी वो नहीं मिली, वो भी खरीद नहीं पाए। तो इस चक्कर में यहाँ पर एफटीएक्स जो था वो ये करने लगा कि भाई वो फाइनेंशियल सपोर्ट ढूंढने लगा और वो बैंकों के पास जाने लगा कि भाई उसको लोन मिल जाए सो that कि वो अपने एफटीटी टोकन जो हैं जो बाइनेंस बेच रहा है उनको खरीद सके, सो that कि वो अपनी मार्केट वैल्यू अपनी वैल्यू को बचा सके। लेकिन ऐसा नहीं हो पाया और धीरे धीरे फिर उसके बाद एस एस बी एफ जो था उसने बोला कि भाई एसेट्स जो हैं वो फाइन हैं और सीजी को उन्होंने बोला कि भाई आप हमारे साथ आएँ, हमें यहाँ पर अपना जो एक तरीके से ओपिनियन देने की बजाय हमारे साथ खड़े हों और हमें यहाँ पर सेफगार्ड करें। लेकिन उसके बाद यहाँ पर सीजी ने यहाँ पर उसको रिफ्यूज़ कर दिया। एलामेडा की जो ओवर the counter deal थी कि वो बाईस डॉलर में खरीद लेंगे, तो उन्होंने कहा कि भाई मैं ऐसा नहीं करूँगा, मैंने सिर्फ एक अपना एक सजेशन दी, एक बात कही थी, मैंने यहाँ पर आपकी जो ओपिनियन थी उसको नहीं माना था और उसको कमिटमेंट जो थी वो नहीं दी थी। अब इसके बाद यहाँ पर टर्मोइल जो था वो एफटीटी का शुरू हुआ। आठ नवंबर को यहाँ पर ये जो न्यूज़ थी इसके चलते ये न्यूज़ फैल चुकी थी। लोगों ने अपने जो टोकन्स थे एफटीटी टोकन्स उनको सेल आउट करना शुरू किया, लोगों ने अपने जो अकाउंट थे वो एफटीएक्स से हटाने शुरू किए। तो इसके बाद से मार्केट में जो डाउन ट्रेंड था वो यहाँ पर देखने को बहुत बुरे तरीके से मिला। और एसबीएफ जो थी, उन्होंने जो एसेट्स are fine tweet थी उनकी, उन्होंने वो भी वहाँ पर रिमूव कर ली और एफटीएक्स की जो वेबसाइट थी वो डार्क मोड में चली गई। That means कि यहाँ पर अब एफटीएक्स का जो डार्क टाइम था वो स्टार्ट हो चुका था। वहीं अगली अगर न्यूज़ बात करें यहाँ पर तो बाइनेंस जो था उसने ऑफिशियली बैकआउट भी कर लिया एग्रीमेंट से कि भाई हम यहाँ पर कोई भी एग्रीमेंट जो है वो नहीं कर रहे हैं। और उसी के साथ साथ यहाँ पर उन्होंने जो क्रिप्टो मार्केट थी वो एक डाउन ट्रेंड में आ गई। पूरे लाल जो कैंडल्स थी, लाल कैंडल्स जो थी वो बननी स्टार्ट हो चुकी थी। और उसके बाद एसबीएफ जो थी उसने भी अपने इन्वेस्टर्स को बोल दिया था कि भाई उनको आठ बिलियन डॉलर इमरजेंसी फंडिंग चाहिए। तो अब ये सारी फंडिंग उनको चाहिए थी कि वो एफटीएक्स को सेव कर पाएँ, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं हुआ। एफटीएक्स की वेबसाइट ने भी बोला कि भाई जो लोग हैं वो डिपॉजिट अपना नहीं करें, विड्रॉल अभी नहीं करें, क्योंकि वो अभी काम नहीं कर पाएंगे। तो इसके बाद का जो भी सीक्वेंस था वो आपको सबको अभी हाल फिलहाल के लिए पता ही है, हम यहाँ पर कवर भी कर रहे हैं। तो अब जो एफटीएक्स के जो सीईओ हैं सैम बैंकमैन, उन्होंने भी बोला कि भाई लिक्विडिटी क्राइसिस जो आ गई है, उन्होंने अपोलोजाइज भी किया और उन्होंने बोला कि आई फक्ड अप ट्वाइस, मैं दो बार यहाँ पर गलतियाँ कर ली मैंने बहुत बड़ी बड़ी वाली, तो ये भी उन्होंने लिखकर बोला। और उसके साथ साथ यहाँ पर जापान के जो फाइनेंशियल रेगुलेटर्स थे उन्होंने भी एफटीएक्स जापान के ऊपर हॉल्ट लगा दिए। वहीं अगर बहामास की बात करी जाए तो उन्होंने भी एफटीएक्स के जितने भी एसेट्स थे उनको सीज कर दिया। तो यहाँ पर धीरे धीरे यहाँ पर एफटीएक्स का जो डाउन ट्रेंड था, जो फॉल था, वो स्टार्ट होना शुरू हो गया, जो आज की डेट में यहाँ पर बैंकरप्सी तक पहुँच चुका है। और बैंकरप्सी के बाद यहाँ पर अब आगे आने वाली सिचुएशंस में क्या होगा क्या नहीं होगा, वो आगे जैसे भी कोई न्यूज़ अपडेट आएगा तो हम आपसे शेयर ज़रूर करेंगे। अब यहाँ पर एफटीएक्स के हट के जो बाकी की न्यूज़ हैं उनको भी कवर करेंगे हम। तो कैलिफोर्निया के जो रेगुलेटर्स हैं वो कह रहे हैं कि भाई जो एफटीएक्स का हाल हुआ है उसके चलते यहाँ पर जो क्रिप्टो रेगुलेशंस है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो चुकी हैं और क्रिप्टो रेगुलेशंस को लेकर आना चाहिए। एफटीएक्स जैसे कोलैप्स जो हैं वो आगे भी हो सकते हैं। और यहाँ पर यूएस सेनेटर जो है उन्होंने भी यहाँ पर कहा है कि वो भी क्रिप्टो बिल जो है उसको लेकर आने के लिए पूरे कमिटेड हैं। यहाँ पर अगर बात करी जाए इस क्रिप्टो बिल की तो इसको यहाँ पर सैम बैंकमैन फ्राइड जो है वो भी इसको सपोर्ट कर रहे थे यहाँ पर इस बिल को। तो इसके चलते कहा जा रहा था कि हो सकता है कुछ एक ओपिनियन जो है वो डिफरेंट हो जाए, क्योंकि ऑलरेडी एफटीएक्स के जो सीईओ थे वो इसको सपोर्ट कर रहे थे। लेकिन इसके बावजूद कि एफटीएक्स के सीईओ जो हैं या ये कहें कि एफटीएक्स जो है उसी ने ही यहाँ पर ये सारा जो कांड हुआ है उसी के चलते हुआ है। तो अब यहाँ पर यूएस सेनेटर्स जो हैं उन्होंने एक बार फिर से यहाँ पर अपना जो कमिटमेंट थी वो बोला है उन्होंने कि भाई हम जो क्रिप्टो बिल है उसको लेकर ज़रूर आएंगे। अगला यहाँ पर टीथर के जो चीफ थे उन्होंने, चीफ टेक्नोलॉजी ऑफिसर थे, उन्होंने भी कंफर्म किया है कि उनका भी कोई प्लान नहीं है एफटीएक्स को बचाने का, क्योंकि एफटीएक्स ने यहाँ पर बहुत सारी कंपनीज को लेटर्स लिखकर यहाँ पर बोला था कि भाई उनकी हेल्प की जाए, लेकिन यहाँ पर टीथर के जो चीफ टेक्नोलॉजी ऑफिसर थे, सीटीओ जो थे, उन्होंने भी यहाँ पर मना कर दिया है कि उनका भी कोई प्लान नहीं है एफटीएक्स को बचाने का। वहीं बामास की सिक्योरिटीज़ रेगुलेटर जो थे उन्होंने एफटीएक्स के एसेट फ्रीज कर दिए, ये हम आपसे ऑलरेडी शेयर कर चुके हैं। अगली न्यूज़ एसईसी के जो चेयर गेंसलर उन्होंने यहाँ पर बोला है कि क्रिप्टो रेगुलेशन जो है वो बहुत ज़रूरी है, एफटीएक्स कोलैप्स से ये पता चलता है और उनके अकॉर्डिंगली यहाँ पर ये एक ऐसी फील्ड है, क्रिप्टो की ऐसी फील्ड है जो कि नॉन कंप्लायंट है, सिग्निफिकेंटली नॉन कंप्लायंट, मतलब यहाँ के लोग ज़्यादा जो कंप्लायंस है उनको फॉलो नहीं करते हैं, जो भी रूल्स एंड रेगुलेशन है उनको फॉलो नहीं करते हैं, इसी वजह से यहाँ पर ऐसे जो सिनेरियोज बनकर आते हैं वो बहुत ज़्यादा बनकर आते हैं। अगली न्यूज़ की बात करें तो सॉकर सुपरस्टार जो लियोनेल मेसी हैं उन्होंने यहाँ पर एनएफटी जो गेम है सोरारे उसके साथ यहाँ पर एज एन इन्वेस्टर और उनके ब्रांड एम्बेसडर साइन अप कर लिया है। तो अब वो यहाँ पर ब्रांड एम्बेसडर भी बन चुके हैं सोरारे का, सोरारे के, और इन्वेस्टर भी बन चुके हैं। तो अब सोरारे जो है वो कह रहे हैं कि उनके आने से यहाँ पर एक नया इम्पैक्ट पड़ेगा यहाँ पर उनकी एनएफटी गेमिंग को, और उसी के साथ साथ जो एक उनका जो फ़ैन बेस है वो भी बढ़ने की यहाँ पर जो बात जो है वो कर रहे हैं। अगली न्यूज़ IT firm जो है रशिया की, उनकी जो लॉबी है, उनकी जो ऑर्गेनाइजेशन है वो यही कह रहे हैं कि भाई क्रिप्टो पेमेंट जो है वो सॉफ्टवेयर एक्सपोर्ट्स में यहाँ पर अलाउ कर देनी चाहिए रशिया को। मतलब उनकी जो सॉफ्टवेयर कंपनीज अगर किसी फॉरेन क्लाइंट के लिए कोई भी काम करके दे रहे हैं तो उनको एक्सेप्ट कर लेनी चाहिए पेमेंट जो है वो क्रिप्टो के अंदर। तो ये अलाउ कर दे गवर्नमेंट सो that कि वो क्रिप्टो में पेमेंट को एक्सेप्ट कर सकें। तो ये वो अपना जो एक तरीके से अप्रूवल जो है वो इसका गवर्नमेंट से मांग रहे हैं। ऑन चेन डाटा यहाँ पर बता रहा है कि एफ टी एक्स यू एस जो है उन्होंने इथीरियम विड्रॉल्स को भी दो घंटे के लिए बंद कर दिया था, सवा बारह से लेकर सवा दो तक यूएस टाइम के अकॉर्डिंगली। तो उसके बाद यहाँ पर ये जो विड्रॉल थे वो एक बार फिर से स्टार्ट जो थे वो हो चुके थे। इंडोनेशिया जो कंट्री है वो भी अपनी क्रिप्टो रेगुलेशंस को थोड़ा सा बदल रही है, वो रेगुलेटर्स को बदल रही है कि जो भी वहाँ के फाइनेंशियल वॉच डॉग्स हैं वो उनको यहाँ पर ये राइट दे रहे हैं कि वो क्रिप्टो के ऊपर पूरा अपना पैनी नज़र जो है उनको बनाए रखें, सो that कि यहाँ पर जो लोग हैं, जो कंज्यूमर हैं, उनके जो सिटीज़न हैं, उनके उनका पैसा जो है वो यहाँ पर वेस्ट ना जाए और चोरी ना हो। अगली न्यूज़ यहाँ पर जिम्बाब्वे की तरफ से है, तो जिम्बाब्वे सीबीडीसी लॉन्च करने वाला है, तो इसके लिए उन्होंने कंज्यूमर सर्वे खोला है। That means कि पब्लिक की ओपिनियन मांगी है यहाँ पर कि पब्लिक अपनी ओपिनियन दे कि जिम्बाब्वे के सीबीडीसी में क्या-क्या होना चाहिए, कैसे-कैसे होना चाहिए, उनको कैसे बेनिफिशियल रहेगा और कैसे वो देखना चाहते हैं अपने सीबीडीसी को। तो उन्होंने कहा कि ये सारी इन्फॉर्मेशन एक तरीके से कलेक्ट करके यहाँ पर उसको काफ़ी सेफली रखा जाएगा और उसको ऑन टॉप प्रायोरिटी जो है वो दी जाएगी जब भी सीबीडीसी को डिज़ाइन किया जाएगा। अगली न्यूज़ यहाँ पर रशिया और टर्की जो है वो दोनों कोलैबोरेट कर रहे हैं क्रिप्टो रिलेटेड क्राइम जो है, जो क्रिप्टो ट्रांजैक्शन में जो क्राइम हो रहे हैं उनको यहाँ पर रोकने के लिए। और लास्ट न्यूज़ अगर आज की बात करें हम तो यहाँ पर ट्विटर ने फाइल किया है अपनी पेमेंट बिजनेस का जो है, तो यहाँ पर इलॉन मस्क कह रहे हैं कि वो प्लेटफॉर्म लेकर आने वाले हैं जिसमें कि डेबिट कार्ड भी यहाँ पर इशू कर सकता है ट्विटर, और उसी के साथ मनी मार्केट अकाउंट जो है उनको भी यहाँ पर अलाउ कर सकते हैं, सो that कि जो यूज़र हैं वो यहाँ पर अपने मनी मार्केट अकाउंट जो है उनको भी यूज़ कर सकें। तो फ्रेंड्स ये थी आज की न्यूज़ अपडेट, कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। चैनल भी सब्सक्राइब करिए और बेल नोटिफिकेशन का आइकन ज़रूर दबाएं। नो डाउट आज की न्यूज़ थोड़ी बड़ी हो गई है, लेकिन आगे से ध्यान रखेंगे कि कम से कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा न्यूज़ जो है वो आपके लिए कवर की जाएँ। तो अगर न्यूज़ अच्छी लगी हो तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। मिलेंगे आपसे अगले अपडेट में, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।